Welcome to back my channel Farmar Bairad में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको जो खजूर का पौधा दिखा रहे हैं, इसमें कांटा कटिन, जो ये कांटा कटिन होती है वो किस तरह करें और किससे करें ताकि जल्दी हो जाए और इसको क्यों करनी चाहिए, इसके बारे में हम पूरी जानकारी देंगे। और इससे खजूर लगने में क्या प्रॉब्लम होती है और ये बाद में क्या कठिनाई करती है। तो ये हम देखिए आपको कांटा कटिन करके दिखा रहे हैं, ये देखिए आप। तो इसको कांटा कटिन करने से ये देखिए हमने यहाँ पे कांटा कटिन की है तो नीचे कांटे भी गिरे हुए हैं, देखिए आप। तो ये करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो ये खजूर लगेगी, जो इसके फल आएंगे तो वो इस कांटों के माध्यम से ख़राब ना हो, उसके लिए ये कांटा कटिन की जाती है। और ये मादा का पौधा है, नर मादा खजूर में दो तरीके के पौधे आते हैं, तो उसमें ये मादा है और इस पे खजूर लगेगी। तो उसके लिए हमने ये देखिए आप कितनी अच्छी तरीके से खजूर में कांटा कटिन करी है। ये देखिए आप पूरे में हमने अच्छी तरह से कांटा कटिन कर दी है। और ये देखिए इसके माध्यम से ये ऐसे लोग के आपके घर में औजार मिल जाएंगे, तो उसको या फिर ऐसे बना के लेके आएँ ताकि इससे क्या है कि कांटा कटिन जल्दी हो। ये देखिए आप इसके माध्यम से पूरे कांटा कटिन हो जाती है, तो हमारे जो भी फल लगेंगे वो ख़राब नहीं होंगे और उनके कांटे नहीं लगेंगे, तो हमारे फल अच्छे रहेंगे और ख़राब नहीं होंगे। तो इसके लिए हमें कांटा कटिन करना ज़रूरी होता है। और ये कांटा कटिन हमें जब हमारे फूल आने लग जाए तब हमें उससे एक महीना या दस पंद्रह दिन पहले कांटा कटिन करनी चाहिए। और साल में ये एक बार ही कटिन होती है उसकी। ये देखिए ये मादा का पूरा पौधा है, तो इससे हमने उस साइड पूरी कांटा कटिन कर दी थी। तो अभी इस साइड में ये देखिए आप कितने ज़्यादा कांटा है और उस साइड आपको बिल्कुल कांटे नहीं थे क्योंकि हमने वहाँ पे पूरी कांटा कटिंग कर दी थी। और ये देखिए ये पूरे निकालने बहुत ज़रूरी है। ये आप यदि इससे भी निकाल सकते हो और आपके पास यदि कोई जो कटिंग करने के लिए हाथ के औजार आते हैं उनसे भी आप कर सकते हो। ये देखिए ये हमारा पूरा फार्म है खजूर का। तो इस पे देखिए आप, अभी हम आपको माल भी दिखाते हैं। खजूर जो अभी आने का मादा सॉरी नर फूल आने का टाइम है और मादा फूल नर से एक दस पंद्रह दिन बाद में आते हैं। अभी सब नर फूल आएंगे, जो पाउडर फॉर्म होता है वो सबसे पहले आता है। ये देखिए आप इस पौधे में हम आपको जो अंदर की साइड है वो हम दिखाएंगे आपको। ये पूरा नर का अभी फूल आ रखा है। ये देखिए आप जो बिल्कुल सटीक, और ये देखिए ये पूरा नर का जो आता है पाउडर फॉर्म आता है इसके अंदर, इसमें खजूर नहीं लगती है। और ये देखिए आप अंदर की साइड जो आया हुआ है ये अपने नर का पाउडर है, जिसको हम अच्छी तरह छाया में सुखा के और उसे एक साल के अंदर अंदर यूज़ करना ज़रूरी होता है। उसको पाउडर को हम ज़्यादा नहीं रख सकते, साल में एक बार ही यूज़ करते हैं। तो उसको हम अच्छी तरह छाया में छुका, सुखा के और फिर हम उसे एक कोई बोतल में या कांच की बोतल में भर के रख सकते हैं। उससे क्या है कि जब भी आपके मादा के फूल खुलेंगे तो उस टाइम उस पर छिड़काव करना होगा ताकि ये हमें Khajur लगे उस पर, वरना ये आप यदि परागण नहीं करवाते हैं तो Khajur नहीं लगती है। और ये देखिए आप, और कांटे इसलिए काटे जाते हैं ताकि हम जब भी वो Khajur के ये जो आए हुए हैं इनको अच्छे से काट सके। जो अभी फूल आ रखे हैं ये इनको सबको काट के और छाया में सुखाना ज़रूरी होता है। तो इसलिए काटने के लिए हमारे हाथ में कांटे ना लगे तो इसको हमें 10-15 दिन या महीने से पहले साल में एक बार काटना ज़रूरी है। अभी ये इसी टाइम टाइम है इसका Khajur आने का, तो अभी आप यदि नहीं निकालें तो निकाल सकते हो। कांटा कटिन पूरे फार्म में आप कर सकते हो। और यदि आप नर पौधों की कटिंग नहीं करते हो तो उससे आप कोई तकलीफ़ नहीं है, क्योंकि उसमें तो हमें पाउडर ही लेना होता है, पर मादा की कटिंग करना ज़रूरी है। ये देखिए ये कितने ज़्यादा अभी फूल आ रखे हैं नर के, तो इनको हमने आधा को कट भी किया है। और ये देखिए अभी फूल आया हुआ है और कुछ मतलब बीच में आए थे जब ऑफ टाइम था Khajur ना लगने का, उस टाइम भी कुछ फुट मतलब ऐसे लगे थे, तो उनका हमें ज़रूरत नहीं, तो यहीं पे यही ख़राब हो गए थे, तो उनको लेना ज़रूरी होता है। यदि आप जब ये खुल जाता है नर फूल तो उसको दो एक दो दिन में लेना ज़रूरी होता है, वरना मधुमक्खी और हवा से पूरे गिर जाते हैं। देखिए आप, ये हमारा फार्म है, तो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।